नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Trending India News. मैं हूं अजय पांडे। आज हम बात करेंगे देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरों के बारे में। जी हां दोस्तों, पहली हम बात करते हैं Bihar_Vidhansabha 2020 चुनाव में दूसरे चरण का जो चुनाव है उसका प्रचार कल शाम समाप्त हो गया और सभी पार्टियों के नेताओं ने ताबड़तोड़ रैलियां करके एक दूसरे के ऊपर जोरदार हमला बोला। और दूसरी खबर है जम्मू कश्मीर से, जहां पर तीन बीजेपी नेताओं की हत्या के बाद से उनकी हत्या में शामिल शीर्ष कमांडर सैफुल्ला को सेना ने मार गिराया है। वहीं यदि हम बात करें तीसरी खबर की, तो तीसरी खबर पाकिस्तान से है। पाकिस्तान के पाक अधिकृत कश्मीर से, जी हां, गिलगित बल्तिस्तान को पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने अस्थायी तौर पर एक प्रांत का दर्जा दे दिया है। और वहीं यदि हम चौथी खबर की बात करें तो चौथी खबर अमेरिका से है, जहां पर 3 नवंबर को राष्ट्रपति चुनाव के लिए वोटिंग होगी। और पांचवी खबर है फ्रांस से, जहां पर ईसाइयों के ऊपर आतंकवादियों के हमले लगातार हो रहे हैं और फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रॉन ने कहा है कि यह इस्लामिक आतंकवाद है। दोस्तों, यदि हम बात करें Bihar_Vidhansabha चुनाव में, तो कल प्रधानमंत्री मोदी ने ताबड़तोड़ चार रैलियां की और उन्होंने अपने ही अंदाज में तेजस्वी यादव और राहुल गांधी पर जोरदार हमला बोला। उन्होंने कहा कि आपको डबल इंजन की सरकार चाहिए या डबल युवराज चाहिए, जो एक जंगल राज का युवराज है और दूसरा कांग्रेस का युवराज है। इन्होंने अपनी सरकारों में आपको क्या दिया ये आपको मालूम है। उन्होंने कहा कि जब जो है जंगल राज में युवराज के पिता की सरकार थी तो किस तरीके से माएँ कहती थी कि बेटा सो जाओ नहीं तो लकड़ सुंघवा आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी ने अपने ही चुटीले अंदाज में जोरदार हमला बोला तेजस्वी यादव और जो है राहुल गांधी पर, खास करके महागठबंधन पर। उन्होंने बोला कि क्या नक्सलवादी सोच के लोग जो कहते हैं कि भारत तेरे टुकड़े होंगे, वे आपको कितनी नौकरियां देंगे और आपके प्रदेश में क्या निवेश करेंगे। इसलिए आपको ध्यान देना होगा और याद रखना होगा कि आपका विकास सिर्फ और सिर्फ एनडीए ही कर सकता है और आपके प्रदेश का विकास जो है वो एनडीए की सरकार में, खास करके नीतीश के साथ जो बीजेपी की सरकार है उसी में होगा। ये लोग आपको जंगल राज के अलावा और कुछ नहीं दे सकते। वहीं पर जो है केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे ने भी तेजस्वी यादव और राहुल गांधी पर जोरदार हमला बोलते हुए उन्होंने उनको यमराज तक कह डाला। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने अपनी एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए कहा, डबल इंजन की सरकार आपको विकास देगी, लेकिन जो डबल युवराज हैं वो यमराज हैं, ये बिहार का विकास नहीं विनाश करेंगे। तो इस तरीके से बिहार में चुनाव अपने शबाब पर है और दूसरे चरण का प्रचार अब खत्म हो चुका है। कल तीन नवंबर को दूसरे चरण के चौरानवे सीटों के लिए वहां पर वोट डाले जाएंगे। वहीं पर बात करें दूसरी खबर के बारे में तो जो जम्मू कश्मीर से है, जहां पर रियाज नाइकू के मारे जाने के बाद शीर्ष कमांडर सैफुल्ला को सेना ने मुठभेड़ में मार गिराया है। अभी कुछ दिनों पहले बीजेपी की तीन नेताओं की जम्मू कश्मीर में हत्या हुई थी, जिसमें इसके शामिल होने की खबर थी, जिसके बाद से सुरक्षा एजेंसियां इसकी तलाश में घूम रही थीं। पुलिस को रंगरेत इलाके में आतंकवादियों के छुपे होने की सूचना मिली थी, जिसके बाद से पुलिस ने इस पूरे इलाके को घेर लिया था, लेकिन यह जानकर आतंकवादियों ने उनके ऊपर धुआंधार गोलियां बरसानी शुरू कर दी, जिसके बाद आतंकी मुठभेड़ में शीर्ष कमांडर सैफुल्ला मार गिराया गया। उसके पास से एक ए के सैंतालीस, कई कारतूस और एक पिस्टल बरामद हुई है। वहीं पर यदि हम बात करें तीसरे खबर की, जो पाकिस्तान के पाक अधिकृत कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान की है, जहां पर कल प्रधानमंत्री इमरान खान ने गिलगित बल्तिस्तान को एक अस्थायी प्रांत का दर्जा दे दिया है। इस मामले को लेकर भारत के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अनुराग श्रीवास्तव ने कहा है कि पाक का यह कदम गैरकानूनी है और भारत पाक के इस कदम का विरोध करता है। और उन्होंने कहा कि केंद्र शासित लद्दाख, जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान ये भारत का अभिन्न अंग है। वहीं यदि हम बात करें चौथी खबर की, जो अमेरिका से है, जहां पर तीन नवंबर को राष्ट्रपति चुनाव के लिए वोटिंग होगी, लेकिन वहां पर यदि अभी तक आ रहे सर्वे के बारे में बात करें तो ट्रंप से आगे दिखाई दे रहे हैं बाइडन, लेकिन यदि वहां पर प्रचार सामग्रियों को लेकर बातें की जाएं तो सबसे ज़्यादा ट्रंप की टोपियां, बैनर, पोस्टर और ये सारी चीज़ें बिक रही हैं। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि तीन नवंबर को अमेरिका की जनता अपने नए राष्ट्रपति का चुनाव करेगी। अब दोस्तों हम बात करते हैं पांचवी और अंतिम खबर की, जो खबर फ्रांस से है। जी हाँ, फ्रांस में आतंकवादी हमले लगातार जारी हैं। 16 अक्टूबर को शिक्षक सैमुअल की हत्या के बाद से फ्रांस में लगातार आतंकवादी हमले जारी हैं और इस बीच फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रोन ने कहा है कि वह इन आतंकवादी ताकतों के आगे झुकने वाले नहीं हैं।
यह एक इस्लामिक आतंकवाद है और उन्होंने अल जजीरा को दिए एक इंटरव्यू में कहा है कि वह मुसलमानों की भावनाओं को समझते हैं, लेकिन कट्टर इस्लाम सबके लिए खतरा है। दोस्तों, ये है देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें। ये आपको खबरें कैसी लगी हमें हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। जय हिंद, जय भारत।